नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का सिनेरियो क्या हो सकता है। बट ऑलरेडी आप लोगों को वो पांच स्टॉक्स पता होंगे जो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। सो हम लोगों ने क्या करा है, हम दो दिन से ये कर रहे हैं कि जो भी स्टॉक्स मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं अपनी अगली वीडियो में, मैं वो एक दिन पहले ही आप लोगों को लाइव मार्केट के अंदर अपने Telegram Channel पे बता देता हूं, जब आप उसको राइट टाइम पे परचेज कर सकते हो। ठीक है कि जब मैं वो वीडियो बनाऊं कल उस पर गैप अप दिखे या कुछ भी मूवमेंट हो तो वो आप उसे शुरुआत से ही कैप्चर कर पाओ। सो मैं यही करता था, this is called BTST, यही BTST हुआ करता था। फॉर एग्जाम्पल जैसे आज मैंने आप लोगों को अराउंड दो बजे सेवन स्टॉक्स रिकमेंड करे थे on our Telegram channel, and उस पर मैंने आप लोगों को ये नहीं बताया था किस लेवल पे बाय करना है, मैंने बोला था स्टॉक्स को वॉच करना है। वो लेवल्स मैं आपको यहां पर बताऊंगा कौन से लेवल्स को कब बाय कर सकते हो। कुछ स्टॉक्स ऐसे भी थे जो बहुत ऊपर चले गए थे हमारी बात करने के बाद ही, तो उनके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। ठीक है, सो सबसे पहला स्टॉक जो लेकर आया वो है एलेम्बिक फार्मा। ये ऑलरेडी मेरे पास है। आप देख सकते हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक पे ये जो ब्लू कलर का जोन देख रहे हैं, ये ब्लू कलर का जोन था सप्लाई जोन। ठीक है, इस सप्लाई जोन में फर्स्ट टाइम इधर आया, एक सेलिंग प्रेशर आया, सेकंड टाइम में इधर आया, एक सेलिंग प्रेशर आया, एंड इसी रेंज के अंदर ये बहुत टाइम कंसोलिडेट करते रहा। इवेंचुअली यहां पर इसने एक ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद फर्स्ट टाइम इधर आया, तो इस लेवल से जब इसने मूवमेंट दी तो इस लेवल को हम लोग क्या कहते हैं, डिमांड जोन। ठीक है, तो supply zone become demand zone. Demand zone बनने के बाद फिर एक अपमूव आने के बाद दोबारा नीचे आया, सेकंड टाइम रीटेस्ट एंड एक अपमूव स्टार्ट हो गई। सो, यहां पर एक डबल बॉटम टाइप सिनेरियो बना, आप देख सकते हैं ये first bottom and this is second bottom, ये एक डबल बॉटम बना है, इसका ब्रेकआउट दिया। यहां पर हम लोग बाय करेंगे, आवर टारगेट इज दिस, जो कि 1120 का टारगेट है। 1110, 1120 के टारगेट्स एलेम्बिक फार्मा में हमें कल या परसों के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो स्टॉक को जरूर अपनी वॉच लिस्ट में रखिएगा। I am still holding this particular stock. Next stock जो मैंने बाय कर रखा है विच इज एमजीएल। एमजीएल मैंने ऑप्शंस में भी बाय कर रखा है एंड मैंने कैश में भी बाय कर रखा है। इस पर्टिकुलर का भी मैं स्टॉक आपको दिखा देता हूं। यस, सॉरी, एमजीएल था, यस, एमजीएल भी मैंने बाय कर रखा है। आप अगर अपर वाली ट्रेंड लाइन देखेंगे जो दो, ये एक रेंज है, ये एक दो ट्रेंड लाइंस जो मैंने बना रखे हैं एक रेंज का काम कर रही है। आप देख सकते हैं एक पूरा राउंडिंग बॉटम एंड उसके बाद हम लोगों ने एक हेड एंड शोल्डर देखा, एंड इवेंचुअली इसका ब्रेकआउट इसने दिया है। बहुत ऊपर तक भी गया था बट एक्चुअली में इसने नीचे आके क्लोजिंग दे दी है। यस, ये कैंडल थोड़ी सी डराने वाली है। हाँ जी, ये कैंडल थोड़ी सी डराने वाली कैंडल है, बट आप छोटा सा रिस्क लेके इसे बाय कर सकते हैं। अगर मैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आता हूं तो वहां पर भी मैं आपको दिखाता हूं, देखिएगा, ये देखिए जो ट्रेंड लाइन थी एग्जैक्ट क्या करा, अगर मैं थोड़ा सा इसे जूम आउट करूं, 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे ही मैंने इसे बाय करा था। ये देख सकते हैं यहां रेजिस्टेंस था, एग्जैक्ट इस पॉइंट से नीचे आई थी, इसी लेवल से ब्रेकआउट दिया, नीचे आया एंड इसी लेवल पे मैंने इसे बाय करा है। यस, मैंने इसे 1094 पे बाय करा एंड इसी में मैंने ऑप्शन भी इसका उठाया 1100 का। सो, अगर इस पे एक अच्छी मूवमेंट आती है तो बहुत अच्छे से ही ऊपर जा सकता है और ऑलमोस्ट ये 1120, 1130 तक भी ये जा सकता है। तो स्टॉक को जरूर वॉच लिस्ट में रखेगा, कल अच्छी एक अपमूव दे सकता है। बट अगर इसी के नीचे खुलता है तो कोई ट्रेड नहीं बनता है और मैं भी अपनी पोजीशन को एग्जिट कर दूंगा, ठीक है। और next stock is Alkem lab, ये भी मेरे पास है ऑलरेडी, दो दिन से है मेरे पास। इसको डेली चार्ट्स में दिखाते हैं। यस, डेली चार्ट्स पे जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न का इसने ब्रेकआउट दिया है एंड ब्रेकआउट देने के बाद एग्जैक्ट अपने हाई रेजिस्टेंस पे ही ट्रेड कर रहा है। ये जैसे ही कल ब्रेक होगा तो अच्छे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। देखिएगा एक अपमूव आई, यहां ओपन हुआ एंड यहां क्लोज दिया, प्रीवियस डे की बात हो रही है। आज नीचे ओपन हुआ और एग्जैक्ट उसी लेवल पे क्लोज दिया है जहां पर पिछले दिन ओपन हुआ था। तो ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट लेवल हुआ। ये लेवल जैसी ब्रेक करता है अच्छे टारगेट इस पे देखने को मिल सकते हैं। अगर मैं आप लोगों को लेवल बताऊं किस लेवल पे बाइंग करनी है, विच इज 2987 के ऊपर हम लोग एक बाई इनिशिएट करके चल सकते हैं। ये स्टॉक हमें अच्छा रिटर्न दे सकता है, ठीक है। और next stock is already I have told you three stocks. Our next stock is Amara Raja battery. ये स्टॉक मैंने आप लोगों को कल भी सजेस्ट करा था अपने उस वाले वीडियो में एंड मैं आज भी आप लोगों को ये सजेस्ट कर रहा हूं। देख सकते हैं आज तो इसलिए इसने हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया। I am still holding this particular stock, मैंने आप लोगों को बताया भी था। एंड इसका भी सिमिलर टाइप ऑफ था एक अपमूव, ये मैंने कल की वीडियो पे भी आप लोगों को सजेस्ट करा था। ये देख सकते हैं एक head and shoulder pattern and इसका ब्रेकआउट दिया था। आज इस भी आज हमें अच्छा प्रॉफिट दिया, बट ये कल भी और अच्छी मूवमेंट दे सकता है। अगर गाइज ये कल हॉल्ट करता है तो कोई बात नहीं, आप तब भी ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। दो तीन दिन के अंदर हमें ये आराम से 20 से 25 रुपए की मूवमेंट दे सकता है, ठीक है। और next stock is M S F L. ये स्टॉक भी मेरे पास बहुत टाइम हो गया मेरे पास रहे हुए से एंड ये अपने लाइफ टाइम हाई पे ही ट्रेड कर रहा है। इसका भी मैं आपको दिखा देता हूं।
यस, ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक का अगर मैं मंथली चार्ट आपको दिखाता हूं तो चेक करिएगा, ये अपने लाइफ टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है पर्टिकुलर स्टॉक, देख सकते हैं। देखिए लाइफ टाइम हाई पे इसने एक रेंज का ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद और ऊपर जा रहा है। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक को मैं अभी भी बाय करके रखा हुआ हूं, मेरे पास 480 के लेवल से है एंड मैं आपको डेली चार्ट्स पे दिखाता हूं। यस, जब इसने ब्रेकआउट दिया, देखिए यहां पर इसने एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ ब्रेकआउट, एक बार रिट्रेसमेंट एंड एक और अपमूव एंड अपने प्रीवियस लेवल को इसने ब्रेक कर दिया। तो ये जो पूरी मूवमेंट आई है, ये पूरी मूवमेंट यहां पर भी आ सकती है, तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को भूलिएगा मत। यस, बहुत रिस्की स्टॉक है, बट अगर कोई भी stock life time high break करता है तो मैं जनरली उस पर सबसे ज्यादा इंटरेस्ट दिखाता हूं, या फिर 52 वीक हाई ब्रेक करता है, बिकॉज उसके चांसेस और ऊपर जाने के बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। अगर आप सोचो कोई स्टॉक अगर 52 वीक हाई पे है और मैं अब उसे एग्जिट कर दूं या फिर अब उसमें मैं शॉर्ट इनिशिएट कर दूं, ये गलती आपको कभी भी नहीं करनी चाहिए जब तक हमें एक प्रॉपर ट्रेंड रिवर्सल हमें देखने को ना मिले। और प्रॉपर ट्रेंड रिवर्सल मिलता है जब एक लोअर लो लोअर हाई की फॉर्मेशन बनती है तभी, ठीक है। अब बात करते हैं अगर निफ्टी की, तो निफ्टी तो हमारा पास ऑलरेडी बाय पे ही है। मैंने अभी भी 14,300 की कॉल ऑप्शन को बाय कर रखा है and I am still holding. मेरा टारगेट 14,600 के आसपास तक का है। देखिए मैंने इसे आज कल के trading सेशन के अंदर बाय बना के रखा था, बट आज मुझे शुरुआत में सुबह बहुत ज़्यादा लॉस दिखा रहा था बिकॉज डाउ जोन्स में हम लोगों ने देखा था 600 पॉइंट्स की करेक्शन आई थी एंड उसके बाद फिर हमारी मार्केट भी नीचे खुली एंड रिकवर कर गई थी ऑलमोस्ट। बिकॉज मैंने बाय किस लिए बना रखा था इसके पीछे का लॉजिक बताता हूँ। अगर आप फॉलो करने की कोशिश करोगे तो कभी भी जो कैंडल स्टिक पैटर्न्स होते हैं, हैमर हो गया, शूटिंग स्टार हो गया, वो जनरली फॉलो नहीं करते, ठीक है। सो आप अगर इस कैंडल को देखेंगे, ये कैंडल हायर साइड में एक हैमर बनी है, ठीक है। यहां पर बहुत लोगों ने सजेस्ट करा होगा कि we have to go for a short. अब यहां पर एक सेलिंग प्रेशर आ गया, बट नहीं, आप एक पॉइंट को समझेगा, स्टॉक नीचे से ऊपर गया, ऊपर गया और अपने हाई पे क्लोज करा। क्या यहां पर हमें प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए? ऑफ कोर्स प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए, बट बाय की साइड में ही रहना चाहिए। कभी भी सेल का सिनेरियो आए, you have to go for a buy. So what I do, जब एक सेलिंग प्रेशर में मुझे 10,000 का लॉस दिखा रहा था, मैंने थोड़े लॉट्स और बाय करे एंड इवेंचुअली मैंने अभी भी स्टिल होल्ड करा हुआ है, सिर्फ एक ही लॉट बेच रखा है निफ्टी का। मेरा टारगेट है thirteen, fourteen thousand three hundred and fourteen thousand five hundred का, जो कि मुझे लगता है जनवरी से पहले पहले ही हमें देखने को मिल जाएगा, एंड से पहले। सो निफ्टी भी बाय है, बैंक निफ्टी भी बाय है, सब कुछ बाय है। सेल मार्केट पे बिल्कुल भी नहीं है, कंफ्यूज मत होइएगा, मार्केट हाई पे ट्रेड कर रही है तो हम लोग सेल करें, सेल नहीं करना है। सेल यस, कभी भी सेल आए तो बाय की तरफ ही जाना है हमें, ठीक है। सेल आए तो अच्छे स्टॉक्स उठाओ, मार्केट रिकवर करेगी तो वो स्टॉक बहुत जल्दी रिकवर करेंगे।
सो गाइस एंड करते हैं सेशन को, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin signing off and please do subscribe our channel and video को लाइक जरूर करिएगा गाइस। आप लोग वीडियो को लाइक बहुत कम करते हैं, मैं बहुत मुश्किल से और बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाता हूँ आप लोगों के लिए। So please do like this video and Telegram को ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा आपको। 2 बजे के अराउंड हम लोग डेली स्टॉक्स प्रोवाइड करवा देंगे जो मैं अगले दिन आपको रात को वीडियोस पे बताने वाला हूँ। सो आपके पास एडवांस पे रिसर्च और पूरा का पूरा सारा सामान रहा है, ठीक है। सो गाइस गुड नाइट, मिलते हैं कल अगली वीडियो पे।